आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइज, आज का हमारा क्वेश्चन है कि draw an acute angle POQ, ठीक है, और क्या बोला है कि और ड्रॉ करो इट्स लाइन ऑफ symmetry को भी, ठीक है। तो हमें ये क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे पहले हमें acute angle समझो क्या होता है। देखो acute angle, acute angle का मतलब ही होता है जो एंगल हमारा क्या हो, लेस देन, लेस देन 90 डिग्री, ठीक है। तो 90 डिग्री से जो कम होगा वही एंगल हमारा acute angle होता है, ठीक है। अब देखो मैं इसको कोऑर्डिनेट एक्सिस पे अच्छे से ड्रॉ करता हूँ। मान लो ये हमारा कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ये हमारा एक्स एक्सिस होता है, अपन जानते हैं, और ये हमारा क्या होता है, वाई एक्सिस, ठीक है, ऐसा कुछ है। अब देखो acute angle बोला है तो acute angle अपन क्या, क्या करेंगे, 90 डिग्री से कम होना चाहिए। तो अपन जानते हैं ये कोऑर्डिनेट एक्सिस हमारा 90 डिग्री का होता है। तो अगर मैं एक्स एक्सिस को एक यहाँ पे acute angle मान लूँ, क्या मान लूँ, सॉरी एक्स एक्सिस को मैं यहाँ पे एक लाइन मान लूँ, ऐसा कुछ, एक्स एक्सिस को मैंने एक लाइन मान लिया, और इससे कम यानी कि वाई एक्सिस से थोड़ा सा नीचे होगा एक दूसरा लाइन, और वही हमारा क्या हो जाएगा, POQ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, POQ। मान लो इस पॉइंट को P बोलता हूँ, इस पॉइंट को ओरिजिन O बोलता हूँ, और इस पॉइंट को Q बोलता हूँ, ठीक है। तो हमें क्या करना था, ड्रॉ एंगल POQ, जो कि ये हो जाएगा। और ये बेसिकली अपन देख सकते हैं कि ये 90 डिग्री से कम है, क्योंकि वाई एक्सिस को टच करता है ये OP लाइन, तब हमारा 90 डिग्री होता, लेकिन ये OP लाइन हमारा वाई एक्सिस के नीचे है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, 90 डिग्री से कम हो जाएगा, यानी कि एक ये acute angle हो जाएगा, ठीक है। तो acute angle हमें सबसे पहले ड्रॉ करना था POQ, जो कि हमने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। अब देखो दूसरा चीज क्या बोला है, लाइन ऑफ symmetry. तो लाइन ऑफ symmetry क्या होता है ये समझो, लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। तो लाइन ऑफ symmetry होता क्या है, देखो अपन लाइन ऑफ symmetry को ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। मान लो ये लाइन है ऐसा कुछ, ठीक है, ये लाइन है हमारा, और अगर अपने क्या किया, हमने यहाँ पे मान लो एक लाइन ऐसा कुछ ड्रॉ किया है, ठीक है, ऐसा कुछ। अब हमें चाहिए, मान लो लाइन ऑफ symmetry का मतलब होता क्या है, मान लो हमने ये दो, दो लाइन के बीच अपन ने क्या किया, एक ऐसा कुछ यहाँ पे एक लाइन खींच दिया ऐसा, ठीक है। और हमें चाहिए लाइन ऑफ symmetry, मान लो ये है हमारा लाइन ऑफ symmetry को तुम मिरर मान लो, ठीक है। तो मिरर मैंने इसको एज्यूम कर लिया। अब मिरर का ये, ये जो लाइन है, ये जो लाइन है, इसका अगर मेरे को इस मिरर पे इमेज देखना होगा तो वो हमारा इमेज बनेगा कैसा, वो हमारा इमेज ऐसा कुछ बनेगा, बिल्कुल, ठीक है, ऐसा कुछ इमेज बनेगा, ये इमेज हमारा बन गया, ठीक है। तो इस लाइन के लिए ये हमारा क्या हो जाएगा, लाइन ऑफ symmetry हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा हमारा, लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। तो लाइन ऑफ symmetry बेसिकली करता क्या है, इसको रिफ्लेक्ट कर देता है, इस लाइन को इससे रिफ्लेक्ट कर देगा, ठीक है। अब देखो लाइन ऑफ symmetry के लिए मैं क्या करूंगा, ये जो लाइन है हमारा, ये लाइन ये लाइन को रिफ्लेक्ट करना चाहिए और ये लाइन हमारा आ जाना चाहिए रिफ्लेक्ट के होने के बाद। तो ये इनके बीच में था, ठीक बीच में था, ठीक है, इनके ठीक बीच में था, यानी कि ये बेसिकली क्या था हमारा एंगल ऑफ बाइसेक्टर था, ठीक है। यानी कि अगर ये एंगल दोनों मिल के मान लो, यहाँ से अगर मैं मैच करवाता आगे बढ़ा के, और ये दोनों के बीच का अगर एंगल थीटा होता, क्या होता एंगल थीटा होता, तो बेसिकली ये कितने डिस्टेंस पे होता, थीटा बाई टू पे, और ये भी थीटा बाई टू पे होता, ठीक है, हाफ ऑफ एंगल पे होता। तो यानी कि इस जो एंगल बन रहा है acute angle, इनके बीच में से, ठीक बीच में से निकलेगा एक लाइन, और वही मिरर का काम करेगा, और वही हमारा क्या हो जाएगा, लाइन ऑफ symmetry हो जाएगा, ऐसा कुछ, ठीक है। ये क्या हो जाएगा हमारा लाइन ऑफ symmetry. इसको मैं मिरर से दिखा देता हूँ, ठीक है, ये दोनों तरफ रिफ्लेक्ट कर रहा है, ठीक है, ऐसा कुछ। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये जो लाइन है हमारा, ये हमारा हो जाएगा लाइन ऑफ symmetry, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।